ये दिवाली का त्योवार है मैं मुख्यमंत्रियों की व्यस्तर काया समझ सकता हूँ और फिर भी मैं सभी आधर्णिय मुख्यमंत्री का बहुत आभारी हूँ कि वे समय निकाल करके हमारे साथ बैठे हैं ये बास है है कि मैं डिश्ट्रिक के लोगों से बात करना चाहता था म लेकिन ये commitment है मुख्यमंत्रियों के दिल में भी अपने राज्य को 100% vaccination का जो उनका लक्ष है इसलिए वो मुख्यमंत्री भी आज हमारे साथ बैठे और उनकी मौझूदगी हमारे district के जो अधिकारी हैं उनको एक नया विश्वात देगी नया ताकत देगी और मेरे लिए से आभार वेक्ते करता हूं को उन्हों ने इसको इतना महत्वत दिया और समय निकाल करके वो आज त्योहारों के दिन में भी बैठे हैं मैं रुदेश से सबी मुख्यमंत्रियों का धन्यवात करता हूं और मुझे विश्वास है कि आज जो बाते हुई है अब मुख्यमंत् से हुई है हर डिस्टिक का गाउं का छोटा मोटा हर मुलाजिम हमारी आशावर कर कितनी महनत की है जी कितने दूर दूर इलाकों में पैदल चल चल करके लोगों ने वक्षे जैसन पहुचाया है लेकिन एक बिलियन के बाद अगर हम सोड़े से भी डेले पड़ गए तो आखरी अंत तक लड़ाई लड़नी पड़ती है और इसलिए मैं चाहूंगा कि हमें थोड़ा सा भी धिलापन लाने नहीं देना है साथियों सौ साल की इस सबसे बड़ी महामारी में देश ने अने चुनोतियों का सामना किया है कॉर्णा से देश की लड़ाई में एक खास पाद यह रही कि हमने नए नए समाधान खोचे इनोवेटिव तरीके अजमाए और हर इलाके में लोगों ने अपने दिमाग से नए नहीं चीज़े की है आपको भी अपने अपने जीलों में वैक्षिनेशन बढ़ाने के लिए नए नए इनोवेटिव तरीके पर और ज्या रखना होगा कि देश के जिन राज्यों ने शत्त प्रतिक्षत पहली डोज का पड़ाव पूरा किया है उनमें भी कई जगों पर अलग अलग तरह की चुनोतियां रही है कहीं बोगोलिक परिस्तितियों की वजह से मुश्किल आई तो कहीं साधन समसाधनों की चुनोति रह है वेक्षिनेशन से जुड़ा कई महिने का एक्ष्प्रियंस हम सब के पास है हमने बहुत कुछ सीखा है और एक अन्नोन एनिमी से कैसे लड़ा जा सकता है यह हमारे छोटे-छोटे आशा वर्करने भी सीख लिया है अब आपके माइक को स्ट्रेजी बदाते हुए आगे ब हम भूल जाए हम हर मón गां भाव में मोहला shining उसमें भी वो चार घर माकी रहे गें पारी की कि तरह तरह हम जतना जाएंगे हम पर लदा प्राप्ता करेंगे और जहां कहीं भी जो भी कमियां है उसे ज़ंद से जल्द दूर करके ही रहना है जैसा अभी आपसे बातित मोहा घ लगाने की बात उठी इविचार में समतावत अच्छा है अपने जिलों में एक गाउं एक एक कस्वे इसके लिए अगर अलग अलग रनदीती बनानी हो तो वो भी बनाईए आप छेत्र के हिसाब से 20-25 लोगों की टीम बनाकर भी ऐसा कर सकते हैं जो टीमें आपने बनाई हो उनमें एक हिल्दी कॉंपडिशन हो इसका भी प्रयास हम कर सकते हैं हमारे जो NCC, NSS के युवा साथी हैं आप उनकी भी ज्यादा से ज्यादा मदर लिजिए आप अपने अपने जीलों का खेत्र बार टाइम टेबल इसको भी बना सकते हैं अपने स ग्रास्टूट लेवल के सरकार के हमारे साथियों को बात करता रहता हूं मैंने देखा है कि महिला जो हमारी अधिकारी है खास करके वेक्षेनेशन के काम के जुड़ी है वह बड़ी जी जान से जुड़ गई उन्हों ने अच्छे परणाम दिये हैं हमारे जो महला वरकर्स हैं सरकार में जितनी हमारी बेहन नहीं इवन पुलीस में भी हमारी जो महला हैं उनको अभी पांच दिन साथ दिन के और इसके लिए हम सब को पूरी ताकर लगा देनी होगी मुझे पता है कि आपके सामने एक चनोती अफ़ा और लोगों के ब्रह्म की स्थिती भी हैं और जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे शायद ये समस्याएं हमें कॉंसेंट्रेटेड एरियाज में सामने आएगी और अभ ब्रह और दोगों को जाता से ज्यादा जागुर्ग किया जा Lori आप इस पेristhaniya धर्मगुरु को भी जोड़ें उनकी मदब लें उनके छोटे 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 वीडियो बनाए दो दो तिन तिन मिनिट के और उनके वीडियो पॉपिलर करें हर घर में उनके धर्मगुरुओं के वीडियो पहुंचें धर्मगुरु उनको समझाएं इसके लिए प्रयास किये और मैं तो अक्सर अलग अलग पंथों के गुरुओं से लगातार मिलता रहा ह सभी धर्मगुरुवां से बात करकर के इस काम में मदद के लिए उनको अपील की थी और सभी वैक्सिनेशन के बहुत हिमायती हैं को विरोध नहीं करते हैं देखे मैंने अभी जैसे बताया अभी दो दिन पहले ही मैं वेटिकन में था प्रो फ्रांसिसी से बहुत अच्छी मुलाकात हुई वैक्सिन पर धर्मगुरुवां के संदेश को भी हमें जनता तक पहुंचाने पर विशेश जोर देना होगा साथियों आपके जिलों में रहने वाले लोगों की साहता के लिए उनको प्रेरिद करने के लिए वैक्सिनेशन अभ्यान को अब हर घर तक ले जाने की तयारी है हर घर दस्तक इसी मंत्र के साथ हर उस घर में दस्तक दी जाएगी जहां अभी तक दोनों टीके का संपुर्ण सुरक्षा कवट नहीं मिला है अभी तक आप सभी ने लोगों को वैसिनेशन सेंटर तक पहुंचाने और वहां सुरक्षित टिका करन के लिए प्रवंद किये अब हर घर तिका घर घर तिका इस जज़बे के साथ हम सब को घर घर पहुंचना है सात्यों इस अभियान की सबलता के लिए हमें कॉम्यूनिकेशन के लिए टेक्नलोजी से लेकर अपने सोशल इंफरसेक्टर का भरपूर उप्योग करना है हमारे पास देश के अनेक राज्यों अनेक जिलों में ऐसे मोडल है जो दूर सुदूर गाउं में लेकर शेहरों तक शत्त प्रतिशत तिका करन के लिए अपनाए गए हैं सामाजिक या भोगुलित परिस्तितियों के हिसाब से जो भी मोडल आपके लिए या किसी छेतर विशेश के लिए अनुकुल हो उसको जरूर अपनाना चाहिए एक काम आप लोग और कर सकते हैं आपके ही सहीयोग्यों ने आपके ही सात्यों ने अन्य जिलों में तेजी के साथ ठिका करन किया है समभव है आप जिन चुनोतियों का सामना कर रहे हैं वैसी ही चुनोतियों से वो भी गुजरे हो आप उनसे भी जानिये कि उन्होंने कैसे वेक्सिनेशन की गती बढ़ाई, समझ्याओं का समाधान कैसे किया, कौन से नए तौर तरीके अपनाई है, उनको ठी गई आपकी एक फोन कॉल भी आपके जीले में बढ़लाव ला सकती है, अगर उन्होंने अपने जीलों में कुछ इन्योवेक किया है, कुछ अच्छी प्रक्टिसिज़ अपनाई हैं, तो वो आप अपने जीलों में भी दोरा सकते हैं, जो हमारे आदिवासी भाई बहना हैं, हमारे वनवासी साथी हैं, उनको वेक्सिन लगाने के लिए भी हमें अभी तक के हमारे अनुफाव बताते हैं कि स्थानी नेतुत्व समाज के दूसरे सम्मानित साथ्यों का साथ और सयोग एक बहुत बड़ा फैक्टर है। हमने कुछ दिन भी चाहिता है करनी जैसे बिर्सा मुंड़ा जी का जैनती आएगी। बिर्सा मुंड़ा जी की जैनती के पहले हम एक पूरा अधिवासी ख्षतर में माहोल बना दे। आब एक प्रकारते बिर्सा मुंड़ा जी को हमारी स्रधांजली के रूप में इस बार हम वैक्षिन लगाएंगे। ऐसे कुछ इमोस्टनल चीजे हम जोड़े और मैं चाहूंगा इसलिए आदिवासी समदाय के संपूर्ण टिकाकर में भी ऐसे कुछ एप्रोथ हमें बहुत काम आएगे। टिकाकर से जोड़े कम्यूनिकेशन को जीतना हम सरल रुप में करेंगे। स्थानिय भाषा बोलियों में करेंगे। मैंने देखा है कुछ लोगों ने तो गीत बनाएं। गाते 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 वेक्षेनी से इनकी बात कर रहे हैं। इतने बहतर प्रणाम आएंगे। साथियों हर गर दस्तक देते समये। पहली डोज के साथ साथ आप सभी को दूसरी डोज पर भी उतना ही ध्यान देना होगा। क्योंकि जब भी संक्रमन के केस कम होने लगते हैं तो कई बार अर्जंसी वाली भावना कम हो जाती है। लोगों को लगता है लगने लगता है कि इतने भी क्या जल्दी है लगा लेंगे भई। मुझे आद है मैं जब वन बिलियन हम पार कर गई है तो मैं अस्पताल गया था। वहां मुझे एक सज्जन मिले। मैंने उसे बात कि मैंने क्यों लगाया। तो कहने लगे ने ने साम मैं तो पहलवान हूं और मेरा मन करता है क्या जरूत है। लेकिन अब जब वन बिलियर हो गए तो मुझे लगता है मैं अचुत माना जाओंगा। लोग मुझे पूछेंगे और मेरी मुन्डी नीची हो जाएगी। तो मेरा मन कर गया कि चलो मैं भी अब करवा लेता हूं। इसलिए वो आगे और इसलिए मैं कहता हूं कि हमें किसी भी आहारत में लोगों की सोच को धीमा नहीं होने जना है। इस सोच की वज़े से दुनिया के अनेक देशों में आप देखे अच्छे अच्छे समर्द्य देशों में भी फिर से कोरोना की खबरे चिंता पैदा कर रही है। हमारे जैसे देश को तो यह जरा भी हम इसको स्विकार नहीं कर सकते। हम सहनी कर सकेंगे। इसलिए टीके की दोनों डोसर तय समय पर लगना बहुत जरूरी है। आपके छेत्र के जिन लोगों को अभी तक तय समय पर यान पुरा होने के बावज़त दूसरी डोर नहीं लगी है। उनसे भी हमें प्रात्विक्ता के आधार पर संपर्क करना होगा। उन्हें दूसरी डोर लगवानी ही होगी। साथियों सबको वैक्षिन मुप्त वैक्षिन अभियान के तहट हम एक दिन में करीब करीब धाई करोड़ वैक्षिन डोर लगा कर दिखा चुआ हमारी ताकत का हमने एसास कर लिया है। यह दिखाता है कि हमारी कैफिबिलिटी क्या है, हमारा सामर्थ क्या है। टीके को गरगर पहुंचाने के लिए जो भी जरूरी सप्लाई चेन नेटवर्क है वो तयार है। इस महिने कितनी वैक्षिन उपलब्द होगी इसकी विस्तर जानकरी भी हर राज को एडवांस में दे दी जा चुकी है। इसलिए आप अपनी अपनी सुविदा के हिसाब से इस महिने के लिए अपने टार्गेट्स एडवांस में प्लान कर सकते हैं। मैं फिर एक बार कहता हूँ इस बार एक मिलियन डोज के बाद दिवाली मनाने का उमंग आया है। हम नए लक्षांग पार करके क्रिस्मस को उमंग से मनाएं इस मिजाद के साथ आगे बढ़ना है। आखिर मैं मैं आप साथियों को एक बात और याद दिलाना चाहता हूँ। आप वो दिन याद कीजिए जब आपकी सरकारी सेवा का पहला दिन था। मैं सभी डिस्ट्रिक के अधिकारियों से उनके साथ बैठी हुई टीम को मैं बड़ी रदे से अपील करना चाहता हूँ। आप कलपना कीजिए। जिस दिन पहला था ड्यूटी का। जिस दिन आप मसुरी से निकले थे ट्रेनी से निकले थे। आप कौन से भावनाओं से भरे हुए थे। आपका जजबा का उनसा था। कौन से सपने थे। मुझे पक्का विश्वात हैं आपके मन में उस समय रहा होगा। आपके मन में यही तज़ा था कि आप कुछ अच्छा करेंगे। कुछ नया करेंगे। आप समाज के लिए जीजान से जुटेंगे। फिर एक बार उन सपनों को याद कीजिए। उन संकल्पों को याद कीजिए। और हम ताय करें समाज में जो पीछे हैं जो बंचीत हैं उनके लिए अपना जीवन सबर्पित करने का इससे बड़ा कोई अउसर नहीं हो सकता है। उसी भाव को याद करने के हम एक बार जूट जाए दोस्तों। मुझे विश्वास है। आपके साजा प्रयास से बहुत जल्द आपके जिलों में वैक्षिंग की स्थिती सुधर जाएगी। आईए हर गर दस्तक घर घर जाकर के ठीका अभियान को हम सबल बनाए। आज देश के भी जो लोग मुझे सुन रहे हैं मैं आप से कहता हूँ। आप भी आगे आईए। आपने टिका लगवाया अच्छी बात है। लिकिन आप औरों को टिका लगाने के लिए महनद कीजिए। ताए कि जी हर दिन पांच लोगों का इस काम में जोडेंगे। दस लोगों को जोडेंगे। दो लोगों को जोडेंगे। ये मानवता का काम है। माभारती की सेवा का काम है। 130 करोड देश वास्चों के कल्यार का काम है। हम कोई कोता ही न बरते हैं। हमारी दिवाली उन संकल्पों की दिवाली बने आजाजी के 55 साल हम बनाने जा रहे हैं ये आजाजी के 55 साल खुश्यों से भरे हो आत्म विस्वात से भरे हो एक नए उमंग और उत्सा से भरे हुए हो इसके लिए अब समय बहुत कम मेहनत करने की है बहुत कम समय में मेहनत करन मेरे देश के इन सहते साथियों से मैंने मिलने का विचार किया सारे मुख्यमंत्री जी भी मौजूद रहे इसकी गंबीरता कितनी है कि आज मुख्यमंत्रियों ने भी दिखा दिया है मैं सभी आदनियों मुख्यमंत्रियों का भी आवारी हूँ मैं फिर एक बार आपका बहु झाल झाल